यदि कोई व्यक्ति अपने टखने को तोड़ता है और उसके बाद हड्डियाँ एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई न हो तो आपके डॉक्टर हड्डियों की पुनर्स्थापना करने, यानी कि उन्हें वापस अपने स्थान पर बिठाने और वहाँ सुरक्षित रखने के लिए एक सर्जिकल प्रक्रिया, यानी कि ऑपरेशन करने की आवश्यकता हो सकती है। टखना एक जोड़ है जो पैर को उसके पंजे से जोड़ता है। टखने के जोड़ों में शामिल है पैर के नीचे की दो हड्डियाँ, जिन्हें टीबिया और फिबुला कहा जाता है, और टखने की हड्डी, जिसे टैलस कहा जाता है। टीबिया और फिबुला के अंत के हिस्से के साथ इकट्ठा होकर एक मॉर्टिज यानी कि स्लॉट बनाते हैं, जो टखने के जोड़ का तल यानी कि सबसे निचला हिस्सा बनता है। उत्तंक, जिन्हें लिगामेंट्स यानी कि स्नायुबंधन और टेंडन्स यानी कि टंडे कहा जाता है, वे टखने के जोड़ को आधार देते हैं। लिगामेंट हड्डियों को हड्डियों से जोड़ते हैं और टेंडन्स मांसपेशियों के हड्डियों से जोड़ते हैं। टखने के जोड़ पैर के पंजे को ऊपर नीचे हिलाने में मदद करते हैं। टखने की चोट आमतौर पर एथलेटिक गतिविधियों यानी कि खेलकूद के दौरान, गिरते समय या वाहन दुर्घटनाओं के दौरान होती है। पैरों के टखने का सबसे आम प्रकार है फ्रैक्चर यानी कि अस्थिभंग तब होता है जब पैर अंदर की तरफ मुड़ जाता है और टखना बाहर की तरफ घूमता है। यदि फ्रैक्चर स्टेबल यानी कि स्थिर है तो हड्डियों के टुकड़े उनकी सामान्य जगह या स्थिति में लगे हुए रहते हैं। किसी भी प्रकार के फ्रैक्चर में एक से अधिक हड्डियां टूट सकती है। डिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर यानी कि विस्थापित अस्थिभंग टखने की हड्डियों के टूटने के बाद अपने स्थान पर एक दूसरे के साथ जुड़े हुए नहीं रहते हैं। यदि कोई हड्डी त्वचा को फाड़कर उससे बाहर निकल आए तो उसे कंपाउंड या ओपन फ्रैक्चर यानी कि मिश्रित अस्थिभंग कहा जाता है। हड्डियों के टूटने के अलावा टखने में मोच भी आ सकती है। इसका मतलब यह है लिगामेंट्स यानी कि स्नायुबंधन खींच गए हैं या फट गए हैं। यदि टखने में बहुत सूजन आई है तो आपके सर्जन सर्जिकल प्रक्रिया यानी कि ऑपरेशन को थोड़ा पीछे धकेल देंगे ताकि सूजन कम हो सके। इस समय के दौरान सर्जन आपके टखने को आधार देने के लिए और उसे स्प्लिटम रखेंगे, यानी कि एक खास प्रकार की पट्टी। इसके अलावा सर्जन आपके अपने टखने को अपने हृदय से ऊपर रखने की और उस पर बर्फ लगाने की सलाह दे सकते हैं। स्टेबल फ्रैक्चर यानी कि स्थिर अस्थिभंग का इलाज करने के लिए स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता आपके टखने की गतिविधियों को बंद किया जाएगा और उसके लिए आपके पैर को कास्ट या बूट में रखते हैं ताकि हड्डियों के एक साथ रहने से वे जल्दी से ठीक हो जाए और एक दूसरे के साथ जुड़ सके। डिस्प्लेस एंकल फ्रैक्चर यानी कि टखने की डिस्प्लेस अस्थिभंग का इलाज करने के लिए सबसे सामान्य सर्जिकल प्रक्रिया को ओपन रिडक्शन विथ इंटरनल फिक्सेशन कहा जाता है।
इस प्रक्रिया को शुरू करने के लिए सर्जन आपकी त्वचा में फ्रैक्चर के ऊपरी हिस्से में एक चीरा करेंगे। सर्जन टूटी हुई हड्डियों के टुकड़े को देखने और उनका निरीक्षण करने के लिए टखने को खोलेंगे और फिर उन्हें एक दूसरे के साथ जोड़ देंगे। इन टुकड़ों का एक दूसरे के साथ जुड़े हुए और अपने स्थान पर रखने के लिए एक प्लेट और स्क्रू का उपयोग किया जाएगा। कभी-कभी अन्य टूटे हुए टुकड़ों को उनकी जगह पर बिठाए रखने के लिए त्वचा में दूसरे स्थान पर चीरा करके उसमें से अतिरिक्त स्क्रू भी लगाए जा सकते हैं। अगर टीबिया और फिबुला को एक दूसरे के साथ जोड़कर रखने वाले लिगामेंट्स को गंभीर नुकसान हुआ है तो आपके सर्जन दोनों हड्डियों में से पारित हो सके वैसे स्क्रू डालेंगे या दोनों हड्डियों में से एक सुचर डिवाइस रखा जा सकता है, जो लिगामेंट्स को जोड़ने में मदद करता है। जब तक लिगामेंट्स पूरी तरह से ठीक न हो, तब तक इनमें से कोई भी उपकरण हड्डियों को एक साथ जोड़ रखने में मदद करेगा। प्रक्रिया के अंत में सर्जन त्वचा में किए गए कोई भी चीरे को एक टांके लेकर बंद कर देंगे।